हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अगर आप भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। दोस्तों, इससे पहले की वीडियो में हमने ब्लड ग्रुप का पार्ट वन के बारे में जाना था, समझा था। दोस्तों, अगर आपने वह वीडियो नहीं देखी है तो चैनल पर जाइए और उस वीडियो को देख लीजिए, जिससे कि आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो दोस्तों, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए और पूरी वीडियो अवश्य देखिए। आर एच फैक्टर की खोज कार्ल लैंडस्टीनर तथा वीनर ने की थी। दोस्तों, आर एच फैक्टर की सर्वप्रथम किस प्रकार चर्चा हुई और किस प्रकार इसकी खोज हुई उसके बारे में हम जान लेते हैं। दोस्तों, जैसा कि हमने पहले ही देखा था कि ब्लड ग्रुप चार प्रकार के होते हैं, blood group A, blood group B, blood group A B और ब्लड ग्रुप O। तो दोस्तों, ये चारों प्रकार के ब्लड ग्रुप तो होते ही हैं। दोस्तों, इन चारों प्रकार के ब्लड ग्रुप्स की खोज तो कार्ल लैंडस्टीनर ने 1900 से 1902 के बीच में की थी। पर दोस्तों, कार्ल लैंडस्टीनर बहुत ही ज़्यादा चिंतित थे 1902 से लेकर 1940 तक, क्योंकि उनको यह पता नहीं चल रहा था कि किसी व्यक्ति का ब्लड ग्रुप ए है तो दूसरे व्यक्ति का ब्लड ग्रुप ए है, उसको चढ़ाने पर वह व्यक्ति मर जाता है, वही दूसरी ओर वही व्यक्ति जीवित रहता है। एक व्यक्ति को ब्लड ग्रुप ए है और दूसरे व्यक्ति का भी ब्लड ग्रुप ए है, उसको वह ब्लड चढ़ाने पर एक व्यक्ति मर जाता है और दूसरा व्यक्ति जीवित रहता है। दोस्तों, ऐसा कैसे हो सकता है? कार्ल लैंडस्टीनर एक दिन अपनी लैब में बैठे हुए थे, तभी उनके परम मित्र वीनर आए। दोस्तों, कार्ल लैंडस्टीनर की लैब में वीनर आए, वीनर नाम के साइंटिस्ट। तो दोस्तों, वह ऐसे ही चर्चा कर रहे थे आपस में, तभी वीनर ने कार्ल लैंडस्टीनर से पूछा कि तुम इतने चिंतित क्यों लग रहे हो? तभी दोस्तों, कार्ल लैंडस्टीनर ने बताया कि मैं जब का यही सोच रहा हूँ कि अगर एक व्यक्ति का ब्लड ग्रुप ए है, वही दूसरे व्यक्ति का ब्लड ग्रुप भी ए है, उस व्यक्ति को ब्लड की ज़रूरत है तो उसको ब्लड चढ़ाने पर वह व्यक्ति मर जाता है, वही दूसरे और व्यक्ति जीवित रहता है। तो दोस्तों, इसका कारण क्या है? दोस्तों, इसका कारण है कि जो व्यक्ति पॉजिटिव होता है उसको पॉजिटिव ब्लड के साथ नेगेटिव ब्लड भी चढ़ाया जा सकता है। वही नेगेटिव वाले व्यक्ति को नेगेटिव के अलावा और कोई भी ब्लड नहीं चढ़ाया जा सकता।
जो बीनर नाम के वैज्ञानिक थे, उन्होंने लैब की खिड़की की ओर देखा। दोस्तों, लैब की खिड़की के पीछे उनको एक पेड़ दिखाई दिया सुंदर सा। उस पेड़ के ऊपर बंदरों का झुंड दिखाई दिया। जैसा कि आपको डायग्राम में दिखाई दे रहा है कि ये बंदर कितना क्यूट लग रहा है। दोस्तों, कार्ल लैंडस्टीनर तथा बीनर ने इसी प्रकार के बंदरों के अलग-अलग ब्लड के सैंपल लिए और उन सैंपलों को सूक्ष्मदर्शी की सहायता से देखा। तभी दोस्तों उनको सूक्ष्मदर्शी से देखने पर ब्लड में कुछ अलग ही प्रकार के एंटीजन पाए जा रहे थे। इन्हीं को हम आर एच फैक्टर के नाम से जानते हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको डायग्राम में दिखाई दे रहा है, दोस्तों पहले तो हमने मनुष्य के ब्लड को देखा था तो उसमें यह आर एच फैक्टर दिखाई नहीं दिए थे। दोस्तों, फिर उन्होंने बंदर के ब्लड का सैंपल लिया, उसमें उनको दिखाई दिया कि ब्लड ग्रुप्स में फैक्टर भी पाए जाते हैं, जिनको हम आर एच फैक्टर के नाम से जानते हैं। दोस्तों, ये देखिए गोल गोल संरचना दिखाई दे रही है, इसको आरबीसी कहा जाता है और आरबीसी के ऊपर जो त्रिभुज जैसी संरचना दिखाई दे रही है इसको ब्लड ग्रुप ए के नाम से जाना जाता है और ये आपको चरकुटी संरचना दिखाई दे रही है, इसको हम आर एच फैक्टर के नाम से जानते हैं, क्योंकि दोस्तों इसी का पता लगा था बंदर में। दोस्तों, यह आर एच फैक्टर जिस भी आरबीसी के ऊपर पाए जाते हैं उनको हम पॉजिटिव के नाम से जानते हैं, यानी कि आरबीसी के ऊपर जो आर एच फैक्टर पाए जाते हैं उनको हम पॉजिटिव के नाम से जानते हैं और जो आरबीसी के ऊपर जो आर एच फैक्टर नहीं पाए जाते उनको हम नेगेटिव के नाम से जानते हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको डायग्राम फर्स्ट में दिखाई दे रहा है, किसी बंदर की आरबीसी को देखा गया तो उसकी आरबीसी के ऊपर ब्लड ग्रुप ए तो पाया जा रहा था, लेकिन उसके साथ-साथ आर एच फैक्टर भी पाया जा रहा था। इसी कारण इसको हम ब्लड ग्रुप ए पॉजिटिव के नाम से जानते हैं। और उसी प्रकार दूसरे डायग्राम में दिखाई दे रहा है, उसकी आरबीसी पर ब्लड ग्रुप बी पाया जा रहा है और बी के साथ-साथ आर एच फैक्टर भी पाया जा रहा है। इसी कारण इसको हम बी पॉजिटिव के नाम से जानते हैं। और डायग्राम तीन में देखिए, तीसरे बंदर की आरबीसी के ऊपर ए और बी प्रकार के एंटीजन पाए जा रहे हैं और इनमें किसी भी प्रकार का आरएच फैक्टर नहीं पाया जा रहा, इसी कारण इसको हम ए बी के नाम से जानते हैं। दोस्तों, इसको हम ए बी नेगेटिव के नाम से जानते हैं। दोस्तों, इसी प्रकार ब्लड ग्रुप ओ है, जिस बंदर का ब्लड ग्रुप ओ है उस पर किसी भी प्रकार के आरएच फैक्टर नहीं पाए जा रहे, इसी कारण इसको हम ब्लड ग्रुप ओ नेगेटिव के नाम से जानते हैं। और दोस्तों, डायग्राम पाँच में देखिए, डायग्राम पाँच में ब्लड ग्रुप ए है, जिस बंदर का ब्लड ग्रुप ए है उस पर किसी भी प्रकार के आरएच फैक्टर नहीं पाए जा रहे, इस कारण, इसी कारण इसको हम ए नेगेटिव के नाम से जानते हैं। और दोस्तों, डायग्राम छः में देखिए, किसी बंदर का ब्लड ग्रुप बी है, उस पर किसी भी प्रकार के आरएच फैक्टर नहीं पाए जा रहे, इसी कारण इसको हम बी नेगेटिव के नाम से जानते हैं। और दोस्तों देखिए डायग्राम सेवन में, डायग्राम सेवन में ए बी पॉजिटिव है, क्योंकि दोस्तों इसमें ए बी के अलावा आर एच फैक्टर पाया जा रहा है, इसी कारण इसको हम ए बी पॉजिटिव के नाम से जानते हैं। दोस्तों डायग्राम आठ में देखिए, किसी बंदर के ब्लड के सैंपल को लिया, उसकी आरबीसी के ऊपर ये देखिए दोस्तों आपको चतुर्भुज की जैसी संरचना दिखाई दे रही है, क्योंकि इसके ऊपर आरएच फैक्टर पाया जा रहा है। इस चतुर्भुज की जैसी संरचना को ही आरएच फैक्टर के नाम से जाना जाता है, इसी कारण इसको ओ पॉजिटिव के नाम से जाना जाता है। आशा करती हूँ दोस्तों कि आपको आरएच फैक्टर समझ में आ गया होगा, क्योंकि जिस भी आरबीसी के ऊपर आरएच फैक्टर पाया जाता है उसको हम प्लस के नाम से जानते हैं, यानी कि पॉजिटिव के नाम से जानते हैं। और जिस भी आरबीसी के ऊपर आरएच फैक्टर नहीं पाया जाता उसको हम नेगेटिव के नाम से जानते हैं। तो दोस्तों कुल मिलाकर ब्लड ग्रुप्स आठ प्रकार के होते हैं। दोस्तों ब्लड ग्रुप्स तो आठ प्रकार के होते ही हैं, पर क्या दोस्तों आप जानते हैं कि कौन व्यक्ति किस व्यक्ति को ब्लड दे सकता है? दोस्तों जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, नहीं जानते हैं तो आइए दोस्तों जान लेते हैं। दोस्तों आर एच पॉजिटिव वाला व्यक्ति केवल आर एच पॉजिटिव वाले व्यक्ति को ही ब्लड दे सकता है और आर एच नेगेटिव को नहीं दे सकता, जबकि आर एच नेगेटिव वाला व्यक्ति आर एच नेगेटिव के साथ साथ आर एच पॉजिटिव को भी ब्लड दे सकता है। दोस्तों जैसा कि पहले कोरोना चल रहा था, तब जैसे किसी व्यक्ति को कोरोना है तो उसको पॉजिटिव बता दिया जाता था, और इसी प्रकार किसी व्यक्ति को कोरोना नहीं है उसको नेगेटिव बता दिया जाता था। दोस्तों तो जो पॉजिटिव वाला व्यक्ति है उसको कोरोना है, वह केवल पॉजिटिव वाले व्यक्ति को ही ब्लड दे सकता है। अगर दोस्तों वह नेगेटिव वाले व्यक्ति को अगर ब्लड दे देगा तो उसको भी कोरोना हो जाएगा। इसी प्रकार दोस्तों नेगेटिव वाला व्यक्ति नेगेटिव के साथ साथ पॉजिटिव को भी ब्लड दे सकता है, क्योंकि दोस्तों उसको किसी भी प्रकार का कोरोना नहीं है, क्योंकि वह नेगेटिव पाया गया है टेस्ट द्वारा। तो दोस्तों वह नेगेटिव के साथ साथ पॉजिटिव व्यक्ति को भी ब्लड दे सकता है। आशा करती हूँ दोस्तों कि आपको इस उदाहरण से समझ में आ गया होगा कि आर एच पॉजिटिव वाला व्यक्ति केवल आर एच पॉजिटिव वाले व्यक्ति को ही ब्लड दे सकता है और आर एच नेगेटिव वाला व्यक्ति नेगेटिव के साथ साथ पॉजिटिव वाले व्यक्ति को भी ब्लड दे सकता है। आइए दोस्तों अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कि पॉजिटिव वाला व्यक्ति किस किस को ब्लड दे सकता है और नेगेटिव वाला व्यक्ति किस किस को ब्लड दे सकता है और ले सकता है। दोस्तों आइए चार्ट के माध्यम से समझ लेते हैं। जैसा कि आपको चार्ट में दिखाई दे रहा है, ब्लड ग्रुप्स आठ प्रकार के होते हैं। A positive, A negative, B positive, B negative, A B positive, A B negative और ओ पॉजिटिव और ओ नेगेटिव। दोस्तों यह किस किस को ब्लड दे सकता है? दोस्तों ए पॉजिटिव वाला व्यक्ति ए पॉजिटिव के साथ साथ ए बी पॉजिटिव को भी ब्लड दे सकता है और यह A positive, A negative, O positive और ओ नेगेटिव से ब्लड ले सकता है। और दोस्तों ए नेगेटिव वाला व्यक्ति ए नेगेटिव के साथ साथ ए पॉजिटिव और ए बी नेगेटिव के साथ साथ ए बी पॉजिटिव को ब्लड दे सकता है और वही ए नेगेटिव, ए नेगेटिव के साथ साथ ओ नेगेटिव से भी ब्लड ले सकता है। और दोस्तों बी पॉजिटिव, बी पॉजिटिव के साथ साथ ए बी पॉजिटिव को भी ब्लड दे सकता है और यह B positive, B negative, O positive और ओ नेगेटिव से ब्लड ले सकता है। और दोस्तों इसी प्रकार बी नेगेटिव ब्लड दे सकता है, बी नेगेटिव के साथ साथ B positive, A B negative के साथ साथ ए बी पॉजिटिव को भी ब्लड दे सकता है। और दोस्तों बी नेगेटिव ब्लड ले सकता है, बी नेगेटिव से ले सकता है और ओ नेगेटिव से भी ले सकता है। आइए दोस्तों अब हम ए बी पॉजिटिव के बारे में जान लेते हैं।
दोस्तों, ए बी पॉजिटिव वाला व्यक्ति केवल ए बी पॉजिटिव वाले व्यक्ति को ही ब्लड दे सकता है और यह सभी से ब्लड ले सकता है, यानी कि ए बी पॉजिटिव वाला व्यक्ति सभी से ब्लड ग्रहण कर सकता है। और दोस्तों, आइए अब हम ए बी नेगेटिव के बारे में जान लेते हैं। A B negative, A B negative के साथ साथ ए बी पॉजिटिव को भी ब्लड दे सकता है। और दोस्तों, ए बी नेगेटिव किस किस से ब्लड ले सकता है? दोस्तों, A B negative, A negative, B negative, O negative और ए बी पॉजिटिव से ब्लड ले सकता है। आइए दोस्तों, अब हम ओ पॉजिटिव के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों, ओ पॉजिटिव किस किस को ब्लड दे सकता है? तो दोस्तों, यह ब्लड दे सकता है A positive, B positive, O positive और ए बी पॉजिटिव को ब्लड दे सकता है। और दोस्तों, यह किस किस से ब्लड ले सकता है? दोस्तों, यह ब्लड ले सकता है ओ पॉजिटिव और ओ नेगेटिव, ओ पॉजिटिव और ओ नेगेटिव से ब्लड ले सकता है। दोस्तों, आइए अब हम ब्लड ग्रुप ओ नेगेटिव के बारे में जान लेते हैं। दोस्तों, ओ नेगेटिव वाला व्यक्ति सभी प्रकार के व्यक्तियों को ब्लड दे सकता है और यह केवल ओ नेगेटिव से ही ब्लड ले सकता है। आशा करती हूँ दोस्तों कि आपको यहाँ तक की वीडियो समझ में आ गई होगी। तो दोस्तों, यहाँ पर हमारा ब्लड ग्रुप टॉपिक खत्म होता है। आशा करती हूँ दोस्तों कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है। इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए हमारे साथ बने रहिए। धन्यवाद।